जयपुर में नशे में धुत एयर होस्टेस ने अपने फ्रेंड के साथ रेस्टोरेंट में जमकर उत्पात मचाया। युवक युवतियां रेस्टोरेंट में खाना खा रही फैमिली से झगड़ा करने लगी थी। फैमिली दूसरी टेबल पर गई तो कमेंट करने लगे। परेशान होकर फैमिली बाहर निकली तो उनकी गाड़ी पर शराब की बोतल फेंक दी। मामला जयपुर के सिंधी कैंप थाना इलाके का है, जहां पुलिस ने बताया कि श्रद्धा बुधवार रात 11:30 बजे भाई और दोस्त के साथ टैक्सी चिकन ढाबा पर खाना खाने गई थी। रेस्टोरेंट में दो युवक और दो युवतियां भी आईं। युवक युवतियां नशे में धुत थे। रेस्टोरेंट में आते ही वे फैमिली से झगड़ा करने लग गए। रेस्टोरेंट कर्मियों ने फैमिली को दूसरी टेबल पर बैठाया तो कमेंट करके परेशान करने लगे। इससे परेशान होकर फैमिली बाहर आ गई और गाड़ी में बैठने लगी तो कार पर बोतल फेंक कर कांच तोड़ दिया। फैमिली ने विरोध किया तो मारपीट करने लगे। लोगों ने बमुश्किल उनको छुड़ाने नशे में धुत युवक युवतियों ने मौके पर पहुंची और पुलिस के साथ भी बदसलूकी की। करीब आधे घंटे तक युवक युवतियां खुद को बड़े परिवार का बताकर पुलिस वालों को धमकाते रहे। इस दौरान एक युवक का मोबाइल छीन कर तोड़ दिया। इस घटना के बाद पुलिस जाब्ता बुलाकर सभी को थाने ले जाया गया। शांति भंग के आरोप में गिरफ्तार कर हवालात में बंद कर दिया गया है। जयपुर के रहने वाले 27 साल के कार्तिक चौधरी, जयपुर की रहने वाली 25 साल की नेहा शर्मा, 25 साल के विकास खंडेलवाल और बिहार निवासी 26 साल की प्राची सिंह को पुलिस ने शांति भंग के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है। कार्तिक चौधरी गुड़गांव की मल्टीनेशनल कंपनी में कंप्यूटर इंजीनियर है। कार्तिक के पिता हाईकोर्ट में वकील है। प्राची सिंह एयर होस्टेस है। नेहा शर्मा जयपुर में प्राइवेट बैंक में काम करती है। पुलिस ने परिवादी पक्ष के भी दो लोगों को अरेस्ट किया है। गुरुवार सुबह सभी की जमानत हो गई है। सीआई गुंजन सोनी ने बताया कि रेस्टोरेंट में इन लोगों के बीच कमेंट चल रहे थे। इसके बाद गाली गलौज तक पहुंची। ये लोग मारपीट करने लगे। जानकारी मिलने पर पीसीआर मौके पर पहुंची। सभी से पूछताछ की तो ये लोग थाने में भी झगड़ने लगे, जिस पर 6 लोगों को शांति भंग के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। युवक युवतियों ने गाड़ी में तोड़फोड़ की है। लड़की की शिकायत पर कार्तिक चौधरी, प्राची, नेहा शर्मा और विकास खंडेलवाल के खिलाफ 5 धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है।
मारपीट के दौरान उन्होंने एक गाड़ी का शीशा भी तोड़ा, जो कि लड़की इन्हीं के साथ में थी, लेकिन शराब वगैरह नहीं पी हुई थी और वो बीच बचाव कर रही थी, तो उसकी भी गाड़ी का शीशा तोड़ा, जिस लड़की ने कंप्लेंट दी, जिस पर मुकदमा दर्ज हुआ है 4 लोगों के खिलाफ।